मेरे महरवानों जन्ता की बहत मायं के उपर ये हर पुल सिंग जांट का किस्सा आपके सामने पेश करने जा रहा हूं अगर कोई गड़ती हो जाए तो आपका छोटा बाड़क समझ करके माप कर देना तो क्या बताया विलोग गुलगर सबिश्टा सिंगा यार सिर्ला पुझे छाप ले मुझी पाई जैजी स्टूडियो जाप लाँ एक बर सुमरू सिव संकार ने गाल में नागल पेटा खाए दूजा सुमरू बोंगिया ने अट क्योडा दे काम बणाए तीजा सुमरू बागी रतन गांग बवर जटाके माई जोता सुमरू राजा रामन जनुस तोड सीता ने लाई बाचा सुमरू हनु मान ने छिन मैं लंका दी जडाए हर पुशिंग का किसा सुणाओं सुन जो सजनों द्यान लगाए जोती मरती ठीक था सुन्या से तन का पाप परेवे जाए सुवर ल्यावे बारा पच्चा पेट बरे गड़ियारा क्यमाई मुर्ग ल्यावे बीस तीस कोई बान में दोर बिलाई खाए सिंगनी ल्यावे एक सेर कोई ताक पड़े दुनिया क्यमाई कुरुन मनाई बाई कुरुन मनाई अब चेले नेर लिया मनाई आज आप गोति मेरे पुझ कूंडल पर सन मुक माथ सार दामाई इस तरती पर जार वीर ते जिनन दुसमन दिया क्य पाए गावरे खड़ी मजक नहीर था दुले रामरे वाडी क्यमाई गाशी कुल में जाती बरा मन छतरा पण में दरगा पावे गावचु लाइनी मतन म्या पूल सिंग दाक्त पड़े दुनिया क्यमाई तो क्या बताया आगे पाच साल का हुया पूल सिंग लेपाटी पड़गा ने जाए इंदी पड़गा उड़तु पड़गा पास वया यंग रेजी क्यमाई सनसोलम मंडी लड़ाई हर पूल दिन्या नाम लिखाई साचाल वोकरी नोकरी गोराई की पल तनक माई तो मेरे महरवानों एक दिन उस भोज के करनल के बेटे को सीखा जाता है और वो भोज करनल और वो हर पूल दोनों वन के अंदर छिकार खेलने के लिए जाते हैं और क्या अगे वारता होती है करनल का बेटाने एक दिन उनक माई सिंगणों खा जाए शिंग मारणते करनल सजनों हर पूलने सागे ले जाए आता देखा जिंगने सजनों करनल गया वार हुताए जट सवार किया हर पूलने सिंग मार दिया मिन टामाए तो मेरे महरवानों वो भोज का करनल उस हर पूल को क्या कहता है इक दिन बोल्या भोजी करनल सुनर हर पूल द्यान लगाए मुनश की तू पीत तार दे हवल तार तन देऊ बणाए हर पूलने जब पीत तार दी हवल तार बिन दियो बणाए जिकत नर हर पूल की दूटी गडरों दिक मैधी लगाए ऐसी चाल चाल गूम कर जैसे करनल वापू जाये तो मेरे महरवानों हर पूल सिंग को हवल दार की उपादी दे देते हैं और हर पूल सिंग की दूटी गडरों दिक में लगा देते हैं जब गडरों दिक में दूटी कर रहा था उसी टाइम के अंदर कुछ मुसल्मान गव माताओं को लेकर गे आ रहे थे और जब उनको मार रहे थे तो गव माता डिडा रहे थी तो वो आवाद हर्पुल सिंग जाट को सुनाई देती है तो हर्पुल सोचता है भाई अपना हिंदु धरम तो बिल्कुल भी नहीं है भाई तो कैसे वो हर्पुल सिंग जाट जाता है और उस मुसल्मानों से बाते कर रहा है तो क्या कर रहा था कोण काव से गऊ करीदी कोण ने चालिए जाए कोण काव से गऊ करीदी कोण कावन चालिए जाए इतनी सुन के बोल्या मुसल्ला सुनर छोरे ज्यान लगाए रेवाडी से कवु खरीती गटरों दिकम चाली जाए कडरों तिक मैं कवु कटे छे कवु कटे है ते कयमाए तो मेरे महरवानों उन मुसल्मानों को वो हर्तुल सिंग जाठ हाथ जोड करके विंती करता है तो क्या कर रा था हाथ जोड कर बोल्या पूल सिंग सुन लो बायो ध्यान लगाए एक उका सो सो रुपिया आंकी देवो पंद छुताए इतनी सुन के बोल्या मुसल्मान सुनर छोर जान लगाए रुपिया के बल रांड छुटाल खंजार के बल लेवन छुटाए इतना बोल सुन्यार फूल सिंग लाजी आग बदन के माए तो मेरे महरवानों हर्पुल सिंग को मुसल्मान ऐसी बात बोलते हैं तो हर्पुल के तन बदन में आग लग जाती है और हर्पुल सिंग जग्दामबा को सुमरता है तो किस प्रकार सुमर रहा था तो न सुमरू ये बवानीड ते क्यान देबाडी अरे क्यान देबाडी गिड़ते क्यान देबाडी तो न सुमरू ये बवानीड ते क्यान देबाडी अर्पुल सिंग तन मनारयों कूतार्द रखवाली तो न सुमरू ये बवानीड ते क्यान देबाडी तो हर कुल और वो मुसल्मान आप शरी गैंदर युद करते हैं किस प्रकार से कर रही थे बेलावार जब कर्या मुसल्मा हर कुल गया वार हुकाए पलतन का वो खेल्या पाया कुल पगली वो काट्या जाए तू जवार कर्या हर कुल ने के मारे चोटी के माई अला अला करे मुसल्मा लास पड़े जीडी के माई बेली मार्या मुमद अली ने तड़े मुदी उपरा ने पाय दू जमार्या अलाउ दिन ने दिया सड़ा का खोद मिटाए सभी मुसल्मा का कर्या सपाया एक तु रकन छोट्या नाए गेर कायान में चल्या पूल जिंग समड़ा की गउसाड़ा लाए दो मेरे महरवानों गउ माताओं को गउसाड़ा में समड़ा करके और वो ठोज में जाता है तो ठोज का जो करनल था वो हर पूल को डाट मारता है और कहता है आज जी तुझे वापस सिपाईं के अंदर रखूंगा तो केसे कह कह राता बैल तो मन गोडा चड़ायो अब गदे पर चटता नाये बैल तो होलतार बणायो अबरा घर सिपाया माये गई पापु मारो नाम काट दे पण छूर्टी मन दे तिलवाये नाहर पुल तेरा नाम काट ता पण छूर्टी मिलने की नाये जरनल मार कवरनल मायर्या मायर्या सिपायी बे परवाने तिलवती मुन सिशारा मायर्या सुबे तार ने छोट्या नाये साथ करोड का तोड्या खजाना कंगला नेंदिया माल लुटाये वास चाल्या पूल सिंगवो गावा जुलाइनी मचाल्या जाये वास हर पूल चाल्या शाजनों कावा जुलाइनी मचाल्या जाये गव मता की कथा सुन्या सेतन का पाप परेवे जाये सत पुर्षां की कथा सुन्या सेतन का पाप परेवे जाये बोलो सत गरू भगवान की मेरे महरवानों जनता की बेहत मांग के उपर ये हर पूल सिंग जाट का दूसरा भाग आपकी सिवा में आ रहा है जब हर पूल सिंग जाट गव माताओं को गो साणा में भेज करके और अपने गाउं जुलाणी में आता है और अपने का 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 की से बात करता है और अपने बीते हाल सुनाता है तो किस परकार से सुना रहा था मापल टन से खारी जहो का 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 थारी मन राय बताये मापल टन से खारी जहो का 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 थारी मन राय बताये जमी मसै मन जमी बता दे पोठ्या का थे इसा बताये पूड़ा सामन ल्या दे बढ़ती आवासै यू मैं काम चलाये इतनी सुन कर पोल्या काका सोणर हर पुल ज्यान लगाये तु आया तेरी माकी गैलड गैलड का कोई बांटा नाये इतनी बातां सुन पूल सिंग लागी आखि बतन कैमा आये ऐसी मारी चोट गुमा कर पियो का का को खोज मिटाये तो मेरे महरवानों काका और काकी को मार करके और हर पुल सिंग अपनी माता के पास आ जाता है और माता कहने लग जाती है कि हे हर पुल गो हत्या बंद नहीं करवाएगा जब तक मुझे तुम मुह मत दिखाना तो मेरे महरवानों आगे क्या बात होती है अर पुल सिंग जात अपनी मा के पास से आ करें और जीडी में रहने लग जाता है और अपना समय व्यतित करने लग जाता है तो कैसे कर रहा था और गाउं की बहन बेटी से रोटी ले करके खाता है और उनको रुपए दे देता है लेकिन कुछ समय व्यतित होने के बाद एक दिल्ली का चुड़ा जिसको उस हरपुल सिंग जात की सभी इस्टोरी का मालूं था मेरे महरवानों तो वो उस जीड़ी के अंदर नकली हरपुल के नाम से लोगों को ठगाई करता था एक दिन मेरे महरवानों सर्डाबी गाउं की सुजा जांट की माडू छोड़ी अपने बाद की रोटी लेकर गे अर उसी जीड़ी से जाती है तो वो नकली हरपुल मिल जाता है और आगे क्या वारता होती है माडू छोड़ी कले जाट की ले रोटी बापु की जाए माडू छोड़ी कले जाट की ले रोटी बापु की जाए सब्दर कण्यां को छोड़ी पर्यां गागरों पुझ मैं बादू लिया जचाए उन्नों तोड़ां को छोड़ी पर्याटे वटों और गणा मैंनों सरहार शीर पर छबणों हाथ महू को ले कर माडू चाली जाए उदर तवे गीरे मालिक की जीडी मैं चूड़ों मिल जाए देख माडून मैं मोल्यों चूड़ों जोड़ी छोड़ी द्यान लगाए दोरोटी दूमने खिलादे आम तेरो भलो हो जाए पितनी सुण कर बोली माडू सुणरे पीरा ज्यान लगाए एरोटी रै मेरा बाप की हालपा वे खेता के माए दाम बता दे देरो गाव बता दे ताती ल्यावों तूरत बढाए पितनी सुण कर बोल्या चुडा सुण ये छोड़ी ड्यान लगाए गाव जुलाइनी नाम पूल सिंग डाका मारू दिन कैमाए बता बता का कून कैया छे दोखा पिलकुल दिल मैं नाए डिपटी मुनसी सारा मार्या सुबे दारने छोट्याना जात करोड का दोड्या कजाना कंगलाने दियो माल लुटाए तो मेरे महरवानों इतनी सुनकर वो मालू छोरी कहने लग जाती हैं कि हे बीरा पांच मिनिट रुग जा मतन गराजा और जल्दी सी प्रताजा बना ल्याओं तो क्या ओ जुडा केता है पांच मिनट की कून ने आई पलबार की मेरे छमता नाए अब तक तो तन बैन कवे जो अब साइली तन लियो बनाए पार चापणा नीच दर दे जू साइली का खोज मिटाए गाली शेर तो पिगोरा बड़ी ग्यारा रोटी ली जचाए रोटी खालिया चाच पिलिया हूका पिया जीडी माए पिता हूका बोल्या चूडा रे छोरी दन सुन्याक नाए तू मठे करी सारी काड दे कपणा लता छोटू नाए तू मठे करी सारी लेल बिरा तन के हाथ लगाए नाए कितना मोल सुन्या चूडा नै तड़क बड़क बैठ्या हो जाए मारक ठोकतर नाडा तोड़्या लेंगा चीदी कड़ी उदाए जैसे छोरी मा का पेट मैं वैसी दुसमन ती बणाए माडू छोरी रोवय जाट की बाग बड़ी रचीडी कैमा आए तो मेरे महरवानो उद चूडा तूम भेगरी ले करके और उस माडू छोरी को नगन करके और वाँ से रवाना हो जाता है और जीडी के अंदर एक पेट के नीचे छाय में सो जाता है पुद्रतिस्वर की माया होती है उसी जीडी के आज पास वो हसली हर्पूल था माडू की रोवने की आवाज सुन करके और हर्पूल सिंग जीडी के बाहर निकल आता है और एक प्याव पर जल पिलाने वाली ताई से उस रोवने की आवाज के बारे में पूचता है कि हेता ये रोवने की आवाज कहां से आ रही है तो ताई कहती है कि बेटा एक हर्पूल सिंग जाट करके इस जीडी में रहता है जो एके माड़ छोरी जाटी में नगन कर राखी है तो मेरे महरवानों इतनी सुन करके और वो असली हरपूल उस जीडी के अंदर जाता है और कैसे आगे की वारता होती है पाइनी पीकर हरपूल सिंग वो जीडी माई जाला जाए आती देखर बोली रे माड़ू सुन रे बीरा द्यान लगाए जे तेरा पैराम दरम वैसापत नजर केरिये नाए आतना वोल सुन यारे फूल सिंग पाच कदम पाचा हट जाए गांदा परसे तारके दोती माई डू कानी तीर बगाए बांदा के दोती बाहर जादी जी साचा दे मन हाल बताए जेणी जेणी बोली रमारवाण वीरा दन्या सुन योकनाए पूत मरोर हर पूल जाट कोई नगन करीर जीडी ही करमाए तो प्या हर पूल केता है उसमाण छोरी को गांव जुलाए नी मन ही फूल सिंग दूजा हर पूल जन्न म्यानाए ओज बता दे ये दूशमन का जिन्दा बिलकुल छोटू नाए तो मेरे महरवानों इतनी बात सुन करके वो असली हर पूले दोथी की दो लीर करता है और एक लीर के अंदर कोबर के छाणे इकटे करता है और एक तोकरी बना करके और शिर्पर रकर के नाई का भेश बना कर और उसी जीडी में नकली हर पूल की सुर्था लगाता है और आगे क्या वारता होती है एक धोती की दोल बणाई इदड़ी बिदड़ी ली बणाए नाई का वो बेश बणा कर खोचा खोचा चाल्यो जाए एक मेर का मोड कहूं पर बेट निचे जूडों मिल जाए रस तो बूल को सुण मेरा बाई आटा को मन रस तो बताए तनी सुण कर बोल्या चूडा सुणर छोर द्यान लगाए कोण गावस आया नेवटी कोण गावन जाल्या जाए तनी सुण कर बोल्या पूल्या सिंग सुणर बाया द्यान लगाए कोईनी पत्सु आयार नेवकी सरडा पीम जाल्या जाए तनी सुण कर जूडा बोल्या सुणर छोर द्यान लगाए तीन रोज से मुखा मरता दो रोटी मन देता जाए कोडी सीतु तार गाटडी बिदडी रे छोड मन किलाए इतनी सुण कर बोल्या पूल्या सिंग सुणर बाया द्यान लगाए बायने किया तोली बीदडी तोलोडी माया गट जाए तो मेरे महरवानों वो हरपुल सिंग जान उस चूडा को वो बीदडी दिने से नाट कर देता है तो वो चूडा अचानक खड़ा होता है और उस हरपुल सिंग को कहने लग जाता है तो क्या कह रा था एक डाका मन मार्या सुबै दूजा मालिक दिया खिनाए इतनी सोण कर पोल्या पूल सिंग सोणर साला दान लगाए जाचे जी आए आचार साला तेरा नगत बने उपूच्या आए इतना मोल चुण्यार चूडान दखाल क्यार कड़े जामाए तो मेरे महरवानों दोनों में आपस में जंग छिट जाती है और आगे क्या वारता होती है पहली वार कर्यार चूडान हार पूल गईया वार उकाए दूजा वार कर्यार हार पूल में ठोकर मारीड छाती कैमाए पड़ता जिरता बोल्यार चूडान हार पूल तेरी काड़ी गाए काड़ी सरताय दोली हो जादूत तेरा पीणे कानाए पिक ठोकर में जीवन निकलगों चुड़ो पड़ो दरणी कैमाए तू मठे करी लेकर हार पूल जीडी में माडूत न जाए एल जी जी तेरी टो मठे करी कपड़ा लाता दिया पड़ाए मेरी लेरा पूलिस फिर छे मैं जाऊं जी डी कैमाए इतनी सोण कर पोली र माइडू सोणर पीरा त्यान लगाए मेरा हाथ की प्रेम दरम की दो दो रोटी खातो जाए आग आग माडूर चाल लेरा हार पूल जाए लो जाए उची हवे ली लाल जरों का हार पूल लेटी बलंग पैजाए दो मेरे महरवानों वो हर पूल सिंग जाट उस माडू छोरी के घर जाकर और अपनी बहन बना लेता है उसके घर जाकर रोटी खाता है और आग क्या वारता होती है याका किसा यही खतम है डंग आगे कार या सुणाए इडवीरू का लंबा रगडा इड़का ओड आवता नाए इड़का ओड आवता नाए इड़का ओड आवता ना बोलो गव्माता की मेरे महरवानो जनता की बहत माई के उंपर यह हर्ठपुलू सिंग जाट का तीसरा भाग आपकी सेवा में है जाट समाज के सहारण वन्स के महान को रख सके हर्ठपुल सिंग जब सूर्जा चोदरी की बेटी माढू के हाथ की रोटी खा करके और आराम करने लग जाता है और क्या आगे की वारता होती है खाके रोटी हूं का पीलिया हार पुल लेट पिलंग पर जाए खाके रोटी हूं का पीलिया हार पुल लेट पिलंग पर जाए खुदरत होगी रे मालिक की मैला माई पूलिस आजाए देख पुलिस ने मालू जाट की थार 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 रहीगा बराए भाग कर्या ने मालू सजनों हार पुल सिंग ने दियो जगाए दोती चोडा माला लेकार हार पुल सिंग साथू बन जाए ओम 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 ओर रट बाला यो विक्षा जोडी मन यो गलाए किदर उदर जब पुलिस देखरी हार पुल सिंग बाहर भग जाए बाहर जाकर दोना गाल्या ओम ओम ओर या पुकार इतनी देर मैं पुलिस फोच गी बाबाजी सुन द्यान लगाए आया के कोई एक आदमी बीका दो थे खोज बताए बाबाजी जब कर्या ही सारा पुलिस लोग सब भग जाए आके आके पुलिस भागरी पाथ पाथ बाथ बाबु आये देखी अकेला बाबु ने वो हार पुलिली नी बनुग जचाए ऐसी मारी छाती उपर बाबु ने दियो सवरक पुचाए वास सजनू चल्या पुल सिंग गाव जुलाई निम चाल्या जाए जाकर के मातान पुल सिंग सारी दिनी बाथ बताए तो मेरे महरवानों इतनी बाते सुन करके और वो माता हर पुल सिंग को गोजन खिला देती है और उसको बालत पन की सारी बाते बताती है और क्या आगे की बात होती है और कैसे हर पुल सुनता है सुन कर बातां बोली माता सुनर हर पुल ग्यान लगाए जैतू बात मने माता की सारी देऊं बात बताए जा तेरा से भेरा फिरिया उपोटियो अब ज्यावर चाए तेरे जीवता ओर परणले अपना कुल कैसे दाग लग जाए कितना बोल सुन्या माता काला की आग बतन के माए ले गोडाने चल्या पूल सिंग सरडाबी में चल्या जाए बोक घणाने मार पूल सिंग भूरो ने लियो गोडां बताए वासे हर पूल चाल्यो शजनू गाउं गंगार नम चाल्यो जाए बरतू शिंग के घर ले जाकर सारी दिनी बात बताए उतरतवैं की रही सवर की तोड़ा दिना मैं मा मर जाए तो मेरे महरवानों गाउं में कुछ लोगूं की इरिश्या के भाव से हर पूल सिंग और उसके ओड़तवैं मा अपने विश्वात पात्त साती बरतू सिंग के घर रहने लग जाते हैं कुछ समय के बाद हर पूल की माता खतम हो जाती है और वो भूरों भी गर्भूती हो जाती है 25 दिसंबर 1925 को हर पूल सिंग भूरों के एक लड़का जनम लेता है जिसका आगे जाकर के समसेर चिंचोधरी नाम रखा जाता है पूत्र और अपनी वदू को छोड़ करके वो हर पूल सिंग 1930 में रो तक समेत 17 अते बंद करवाता है और वो हर पूल सिंग जीडी में चला जाता है जब कुछ समय बाद गाउं गंगाणे में एक दिन जोर जोर से सोरगुल हो रहा था सजनू बताते हैं सिवाने गाउं में एक कासू रंगण रहता था जो की एक खागण को खेच के लालच में आकर के मार देता है और क्या आगे की वारता होती है आगे का थन हाला सुणाओं सुण जो सजनू द्यान लगाए कासू चंद गीचार बाई ते जिंदर आसत सिवाने माए जाती के ओर अंगड तेरे वात किसी की सुणते ना आये खेती वोया इक सांदे मैं भसल खेत मैं रही लराये काटन आया भसल खेत मैं खाकर काजिया खोच मिटाए जया करीना उलगुष्टों ने खबर फैल की हिंदू माए बूचर जाती करीर मिटिंग जब मिलकर गाव सिवाने माए ओकर के लाचार बेट गे उलको नाये मिलन की नाये दूर दूर तक रोला माचा खबर फैल हर्याना माए कबर सुणी हर पूल सिंग तैला की आग बतन के माए किसाले का काल गेर लिया बिलकुल जिन्दा छोटू नाये बैठी गोणे पर चाल्या पूल सिंग तिक तिक तरता चाल्या जाए जीडी से ओ चल्या पूल सिंग गाव सिवाइनेम चल्या जाए जाय सिवाइनेम पूल सिंग ओ काशु कली आपता लगाए चंदगी जोत हलखे ताम काशु रईया रोटी लाए साम जाकर बोल्या पूल सिंग सोणर काशु द्यान लगाए जैसे खगड को तुमने मारा ठायरी जान बचेगी नाए करना वैसो कर ले बेटा मो का फेर मिलेगा नाए कितनी सुण कर कासु गोल्या सुणर हर पूल जान लगाए जैतू चावे जान बचाईडी मने सकल दीखाए नाए कितनी सुण कर बोल्या पूल सिंग सुणर कासु द्यान लगाए पहला वार मैं तुझको देता कर ले तेरा मन की चाई पहला वार गिया कासु ने हर पूल गया वार उताई दूजा वार गिया हर पूल गया कासु का घोज मिटाई कासुन मर्चन गिने मायर्या एक पिरांगर छोट्या नाए मारक हर पूल कासु ने दिया खागड का वो बदला चुकाई वास हर पूल चाला सजनो राजस्तान बुहना जाए मेरे पहरवानो उन रांगलू को मार करके और हर पूल शिंग राजस्तान के जुन्जनु जिला के बुहना तेसल में जाता है कैसे आगे की वारता होती है वास हर पूल चाला सजनो राजस्तान बुहना जाए गाव पचेरी में मिल्या बैड से रैया अपना धर्म निभाए मेरे महरवानो जुन्जनु जुले के वाना तेसल में जाता है और एक अपने बामन समाज की बैन से मिलता है और उसी गाव के अंदर मेरे महरवानो एक ठाकर उसका द्रम का बाई था जब उसे भी जाकर के मिलता है और वो ठाकर लालच में आकर के फुलिस को बुला लेता है और क्या एंगे की वारता होती है गाव पचेरिम बाई द्रम का उसकन हर पुल चाल्या जाए खाकर भाई आलालच में पुलिस लीनी दुर्त बुलाए पकड कर्या नै पुल सिंग नै लेगी पुलिस जेल के माई जगराम चो तरिंगो पेटो पुल सिंग जेल के माई रयो गुराए रध्यू रात हर पुल सिंग नै फासी का फंद के दियो लटकाए कान पकेरू निकल्या पाच सतलत न दी मैं दियो बवाई या काई क्रिसा यहीं खतम है दन दन थाई दी जन नी माई मेरे महरवानों अठारसो चाणव में जन्मे महान को रख सके हर फुल सिंग जाट को 27 जुलाई 1936 को फासी के फंद के लगा दिया जाता है और उसकी मरत्य होने के बाद उस लाज को सतलत नदी के अंदर फैक दिया जाता है ऐसे महान गोर अक्षक के लिए आप सभी से विंती है जहां भी गोशाला हो वा हर पुल सिंग जाट के मूरती बनवाएं और गोशाला का नाम भी हर पुल सिंग जाट के नाम से रखे बोलो गव माता की जैहो